हेलो एवरीवन, आज का बिग अपडेट है मेरे उन सभी व्यूअर्स के लिए जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी लोग जानते भी होंगे कि pariksha vaani एक ट्रस्टेड बुक है जिसके माध्यम से आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कम समय में बहुत अच्छी तरीके से कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, 2023 में उत्तराखंड pariksha vaani द्वारा practice work book का पहला एडिशन जारी कर दिया गया है। तो आप लोग अगर कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस बुक को परचेज जरूर कर लें, क्योंकि ये बुक आप सभी के आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। इस बुक में देखिए आपको एमसीक्यूज यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मिलेंगे और बहुत ही बढ़िया सेलेक्टेड क्वेश्चन इसमें आपको देखने को मिलेंगे। इसके रिगार्डिंग सीरीज भी मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ, तो आप इसके लिए चैनल से जुड़े रहें ताकि डेली आप सभी को उत्तराखंड practice work book के रिगार्डिंग क्वेश्चंस मिलते रहें। तो फ्रेंड्स, चलिए हम कंटिन्यू करते हैं आज की अपनी पहली सीरीज को। देखिए, उत्तराखंड का इतिहास सबसे पहला टॉपिक है हमारा, जिसमें पहला क्वेश्चन पूछा गया है। देखिए, महाभारत में कुणिंद नरेश किस नाम से जाने जाते थे? देखिए, कुणिंद नरेश पूछा जा रहा है, ठीक है, और ये क्वेश्चन आपसे पीसीएस 2016 में भी पूछा गया है। तो फ्रेंड्स देखिए, इनको जाना जाता था द्विज श्रेष्ठ के नाम से। ऑप्शन, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तरकाशी का ऐतिहासिक नाम क्या है? देखिए, ये भी पीसीएस 2016 में पूछा गया है, तो ये तो आप सभी जानते ही होंगे। राइट आंसर होगा option D Barahat. Next question है, गढ़वाल सर्वदलित परिषद का गठन 1928 में किया गया था। देखिए, पहले तो आपको याद रखना है कि जो सर्वदलित परिषद था इसका गठन कब किया गया था? 1928 में। किसके द्वारा किया गया अगर पूछा गया है तो राइट आंसर होगा जयानंद भारती जी द्वारा, ठीक है, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, अल्मोड़ा सिक्कों में उल्लेखित नाम है। देखिए, पीसीएस 2012 में पूछा गया क्वेश्चन है। अल्मोड़ा सिक्कों में उल्लेखित नाम शिवदत्त, शिवपालित और हरिदत्त का था, ठीक है, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। फ्रेंड्स देखिए, आप सभी के साथ मैं ये practice set इसीलिए शेयर कर रही हूँ ताकि आप सभी को अपनी तैयारी का अनुभव हो सके, साथ ही किस तरीके के क्वेश्चन आपसे pariksha vaani द्वारा इस बुक में पूछे गए हैं इसका भी आपको कंप्लीट आइडिया मिल सके। तो आपकी तैयारी I hope अच्छी चल रही होगी। आप लोग क्वेश्चन सॉल्व करें और स्कोर बताएं कितना आपने गेन किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छठी सातवीं ईस्वी में नागवंश के अस्तित्व का पता हिमालय के किस भाग में मिलता है? देखिए, छठी और सातवीं ईस्वी में नागवंश का पता पूछा जा रहा है, तो ये मिलता है मध्य हिमालय में, ठीक है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए, मध्य हिमालय में छठी सातवीं ईस्वी में नागवंश के अस्तित्व की जानकारी प्राप्त होती है, यानी कि कौन से लेख से हमें पता चलता है नागवंश का? तो राइट आंसर है देखिए गोपेश्वर त्रिशूल लेख से पता चलता है, ठीक है, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में किस चंद राजा ने अकबर के अधीनता स्वीकार कर कुमाऊं को एक करद राज्य बना दिया? देखिए, करद राज्य किसने बनाया आपसे पूछा जा रहा है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी रुद्रचंद्र ने बनाया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, किस पवार वंशी शासक के समय सिखों ने 1775 और 1778 में दो बार आक्रमण किए थे? देखिए 1775 और 78 में आपसे पूछा जा रहा है दो बार आक्रमण किए थे, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी ललित शाह के शासनकाल में, ठीक है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, पवार जिसे परमार वंश भी बोला जाता है, आप सभी जानते ही हैं, के संस्थापकों के संदर्भ में क्या सही नहीं है। देखिए कौन सा इसमें ऑप्शन सही नहीं है, पवार वंश के संस्थापकों के बारे में पूछा जा रहा है। पहला है देखिए विलियम्स की वंशावली से कनकपाल संबंधित है, मौलाराम की वंशावली से भौनापाल। अगला है देखिए नेक्स्ट है देखिए हाइबिक की वंशावली से भोगदत्त, और डी आपको दिया गया है ब्राह्मण ग्रंथों में अभिदत्त पाल। तो इसमें जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी है, ब्राह्मण ग्रंथों में अभिदत्त पाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से असत्य कथन का चुनाव कीजिए। देखिए गलत कथन आपको बताना है। पृथक उत्तराखंड राज्य को सर्वप्रथम भाजपा राष्ट्रीय पार्टी ने समर्थन दिया, ये राइट है। सेकंड है लाल किले के प्राचीर में सर्वप्रथम प्रधानमंत्री देवगौड़ा ने उत्तराखंड के गठन की घोषणा की थी, ये भी राइट है। नेक्स्ट है देखिए वामपंथी संगठन उत्तराखंड मुक्ति मोर्चा का गठन उन्नीस सौ अठानबे में किया गया। देखिए उन्नीस सौ अठानबे में नहीं किया गया था, ठीक है। कमेंट करके आप लोग जरूर बताना अगर आपने ये टॉपिक पढ़ा है तो आपको आंसर पता भी होगा। नेक्स्ट है उत्तरांचल पृथक राज्य की मांग सर्वप्रथम उन्नीस सौ अड़तीस में की गई थी। तो देखिए बाकी सभी ऑप्शन इसमें राइट है, ऑप्शन सी जो है इसका असत्य कथन होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है गढ़वाल परिषद का प्रथम अधिवेशन निम्न में से किस स्थान पर हुआ। देखिए पहला अधिवेशन आपसे पूछा जा रहा है गढ़वाल परिषद का, तो ये हुआ था कोटद्वार में, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कुमाऊं का प्रथम स्वाधीनता संग्राम सेनानी किसे माना जाता है? देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम्स में पूछा भी जाता है और पीसीएस 2004 में पूछा गया, उसके बाद कई बार ये क्वेश्चन रिपीट भी हुआ है, ठीक है, ग्रुप सी के एग्जाम में भी ये पूछा गया है। तो स्वाधीनता संग्राम सेनानी पहला माना जाता है कालू मेहरा को, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है पवार वंश से संबंधित उपलब्ध वंशावली में किसकी वंशावली को इतिहासकार सर्वाधिक प्रमाणित मानते हैं? देखिए इतिहासकार सबसे ज्यादा प्रमाणित मानते हैं ब्रेनेट तथा विलियम्स की वंशावली को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 1990 में उत्तराखंड क्रांति दल के विधायक के रूप में उत्तर प्रदेश विधानसभा उत्तराखंड राज्य से संबंधित प्रथम प्रस्ताव निम्न में से किसने रखा था? देखिए पहला प्रस्ताव उत्तराखंड के संबंध में किसके द्वारा रखा गया था पूछा जा रहा है, तो राइट आंसर है ऑप्शन सी जसवंत सिंह बिष्ट जी द्वारा, ठीक है, करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित विकल्पों में जिसमें राजा और उनकी राजधानियां दी गई हैं सही युग्म का चयन करें। देखिए आपको बताना है इनमें से सही युग्म कौन सा है। सोमचंद्र की राजधानी राजबुंगा थी, बिल्कुल सही थी, इन्होंने अपनी राजधानी राजबुंगा बनाई थी। कनकपाल देवलगढ़ दिया गया है, ये राइट नहीं है। अजयपाल टिहरी ये भी रॉन्ग है, और मानसा दिया गया आपको चांदपुरगढ़, ये भी रॉन्ग है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है देखिए गढ़वाल के इतिहास में नक्कटी रानी के नाम से कौन विख्यात थी? देखिए नाकटी रानी के नाम से कई बार ये क्वेश्चन अभी भी एग्जाम में पूछा जा रहा है, तो इसका राइट आंसर होगा कर्णावती रानी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्मोड़ा के निकट लाखों ओडियार पर लाल रंग के उकेरी गई मानव आकृतियां मिली हैं, वे किस काल की हैं? देखिए लाल रंग की उकेरी हुई मानव आकृति कौन से ओडियार से मिली है? लाखों ओडियार से, ये स्थित है अल्मोड़ा में, ठीक है। तो ये किस काल की है पूछा गया है, तो राइट आंसर होगा कुषाण काल की, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजयपाल से संबंधित सूचना मानोदय काव्य नाम ग्रंथ से मिलती है, जिसमें कवि ने अजयपाल की तुलना निम्न में से किससे की है? तो इनकी तुलना की गई है युधिष्ठिर से, ठीक है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कुमाऊं में गोरखा शासन कब स्थापित हुआ? देखिए पीसीएस 2004 में पूछा गया है और उसके बाद भी कई एग्जाम्स में पूछा जा चुका है ग्रुप सी के। तो देखिए गोरखा शासन स्थापित हुआ था 1790 में, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, मुगल शहजादे जिसने श्रीनगर गढ़वाल में आश्रय लिया। देखिए कौन सा ऐसा शहजादा था मुगल जिसने श्रीनगर गढ़वाल में आश्रय लिया था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी सुलेमान सिकोह, ठीक है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, गढ़वाल एंशिएंट एंड मॉडर्न पुस्तक लिखी गई है, तो ये बुक लिखी है पाती राम ने, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, चांदपुर गढ़ का राज्य स्थित था। देखिए इसका राज्य स्थित था चमोली में, ठीक है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तरांचल में प्रसिद्ध ऐतिहासिक स्थल गोविषाण की पहचान की गई है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी काशीपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तरांचल में प्रसिद्ध शैल गुफा चित्र लाखू ओडियार इस जिले में स्थित है। देखिए लाखू ओडियार मैंने अभी आपको ऊपर बताया था क्वेश्चन में, ये अल्मोड़ा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए उत्तरांचल में प्रसिद्ध शैल गुफा चित्र स्थल लाखू ओडियार इस जिले में स्थित है। देखिए लाखू ओडियार मैंने अभी आपको पहले भी एक क्वेश्चन में बताया था, तो ये अल्मोड़ा में स्थित है। देखिए अल्मोड़ा में और कौन सी गुफाएं हैं ये भी मैं आपको बता दूं, कई बार इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है, इसको आप याद रख सकते हैं। देखिए लाल फल पेट में, लाल से आपको क्या याद रखना है, लाखू ओडियार, फल से फल सीमा और पेट से पेटसाल, ये सारी ही गुफाएं जो हैं अल्मोड़ा में स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोपेश्वर के त्रिशूल लेख में कुल कितने नाग नरेशों का उल्लेख मिलता है? देखिए इसमें मिलता है चार नाग नरेशों का उल्लेख, ठीक है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स देखिए आज की सीरीज में मैं आप सभी के साथ सिर्फ 25 क्वेश्चन शेयर कर रही हूँ, ठीक है, क्योंकि इस बुक के रिगार्डिंग ये पहला practice set है। तो आपको अगर इंटरेस्टिंग लगा हो, हेल्पफुल लगा हो, तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें, ताकि मैं आप सभी के साथ इसकी और भी सीरीज को कंटिन्यू कर सकूं। तो फ्रेंड्स I hope कि आप सभी के लिए सीरीज हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thanks for watching.